हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल Fatafat Sikhe में। तो आज हम इस video में बात करने वाले हैं कि Zerodha Me Share Kaise Kharide हैं और कैसे बेचते हैं। ये काम आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही कर सकते हैं, बस आपको एक अकाउंट बनाना होता है। मैं आपको बता दूंगा कि अकाउंट कैसे बनाते हैं। अगर आपने कभी भी अकाउंट नहीं बनाया है तो आप नीचे हमारे डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पे आपको Zerodha अकाउंट पे साइन अप करने के लिए लिंक दिया हुआ है। उसके बाद आपको यहाँ पे अकाउंट बना लेना है। उसके बाद आपको इसमें लॉगिन करने के बाद ऐसा डैशबोर्ड आ जाएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं शेयर कैसे खरीदना है। मानिए कि आपको किसी कंपनी का शेयर खरीदना है। सपोज आपने कोई इस कंपनी का ना, जैसे टाटा का आपको खरीदना है, टाटा, ठीक है। तो यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे। यहाँ पे देखिए टाटा मोटर्स लिखा हुआ आ रहा है। अब यहाँ पे देखिए टाटा मोटर्स का जो अभी करेंट मार्केट चल रहा है अभी, तो शेयर क्या है 478.80, ठीक है। ये अप डाउन होते रहता है इसका प्राइस। मानिए आपको ये शेयर अभी बाई करना है, तो बाई करने के लिए क्या करना होगा आपको, यहाँ पे देखिए बाई का ऑप्शन आ रहा है ब्लू, ब्लू आइकन में, ठीक है। तो आपको जस्ट बाई पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे हम बाई पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे टॉप में देखिए एनएसई है और एक बीएसई है। एनएसई जो होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज होता है और बीएसई होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। दोनों का जो प्राइस होता है लगभग सेम होता है, कुछ 5-10 पैसे 15 पैसे क्या इधर उधर होता है, ठीक है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एनएसई में ख़रीदा कीजिए। अब यहाँ पे देखिए क्वांटिटी, पहला जो ऑप्शन है यहाँ पे क्वांटिटी का आ रहा है, ठीक है। तो क्वांटिटी हुआ मतलब आपको कितने शेयर खरीदने हैं, आपने एक शेयर खरीदने हैं, 5 शेयर खरीदने हैं, 10 खरीदने हैं। मानिए आपको 5 शेयर खरीदने हैं, तो यहाँ पे जितने क्वांटिटी आपको चाहिए वो क्वांटिटी वाला सेक्शन में लिख देना है। तो 5 है तो हम यहाँ पे 5 लिख दिए हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए जो दूसरा ऑप्शन आता है वो है प्राइस का, ठीक है। तो प्राइस अभी देखिए मार्केट जो प्राइस चल रहा है 478.40 है। तो यहाँ पे अगर आपको मानिए कि शेयर अब आपको लगता है कि 478.35 आ गया या उससे और नीचे आ जाएगा, तो आप यहाँ पे जस्ट जितना भी आपको प्राइस लगता है, जितना पे आपको ख़रीदना है वो प्राइस यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन आ रहा है प्रोडक्ट सेक्शन में, इंट्राडे, एमआईएस और लॉन्ग टर्म सीएनसी। तो आपको शेयर को रखना है, खरीद के रख लेना है, बाद में जब प्राइस ज़्यादा होगा तब बेचना है। तो उस कंडीशन में आपको सीएनसी जो लॉन्ग टर्म है वो वाला सिलेक्ट करके रखना है, ठीक है। यहाँ पे अब थर्ड ऑप्शन में हम आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए टाइप है मार्केट लिमिट एसएल, एसएलएम, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिमिट ही रखेंगे। लिमिट का मतलब हुआ कि यहाँ पे आप प्राइस मैनुअली चेंज कर सकते हैं, जैसे हम यहाँ पे अभी कर रहे हैं 450 कर लेते हैं। तो ये जो प्राइस चेंज कर रहे हैं ये हम लिमिट में लगाए हैं इसलिए। जैसे हम मार्केट पे देखिए क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारा जो प्राइस है चेंज करने वाला नहीं आता है, ठीक है, वो लिमिट में चला जाता है ऑटोमेटिकली। अगर प्राइस चेंज करना आपको तो लिमिट पे रखना है, अगर आपको मार्केट का जो प्राइस चल रहा है उस पर नहीं खरीदना है तो आपको लिमिट ही सिलेक्ट करके रखना है, ठीक है। उसके बाद नीचे है स्टॉप लॉस है, टारगेट है, ये सब डिटेल में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। अभी मैं आपको एक जनरल बाई कैसे करते हैं सिंपल सा स्टेप बता रहा हूँ, शेयर को कैसे खरीदते हैं जीरोधा अकाउंट में। उसके बाद आपको यहाँ पे स्वाइप कर देना, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है स्वाइप टू बाई, बाई, ठीक है। तो जैसे हम स्वाइप टू बाई करेंगे हमारा एक शेयर यहाँ पे जो भी एक है या पाँच क्वांटिटी डालें तो पाँच शेयर हमारा यहाँ पे बाई हो जाएगा। ये कब होगा, जो प्राइस हम यहाँ पे डाले हैं 478.75, इतना प्राइस जैसे ही मार्केट में आएगा उतना पे हमारा बाई हो जाएगा। तो अभी देखिए उससे उल्टा नीचे ही आ रखा है तो ये तो तुरंत बाई हो जाएगा। बट हम आपको ये वाला शेयर अभी नहीं खरीद के दिखाते हैं, हम आपको एक डेमो के लिए अभी बता रहे थे, एक हम लाइव शेयर आपको खरीद के दिखाते हैं। तो चलिए कोई हम सस्ता शेयर खरीद के आपको दिखा देते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए आइडिया का शेयर है, आइडिया का शेयर अभी देखिए बारह रुपये अस्सी पैसे पचहत्तर पैसे चल रहा है, ठीक है। मानिए उसका हम आपको अभी शेयर खरीदना है, मानिए हमें इसका एक शेयर खरीदना है, तो हम करेंगे बाई पे क्लिक। जैसे हम बाई पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए क्वांटिटी डालना है, तो चलिए हम यहाँ पे फाइव क्वांटिटी ले लेते हैं, फाइव ले लिए। उसके बाद हम प्राइस क्या रखेंगे इसका, मानिए कि इसका सेवेंटी फाइव चला तो हम बारह पॉइंट सत्तर लगा देते हैं, ठीक है, सत्तर लगा देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे कर देते हैं लॉन्ग टर्म एम लिमिट, ठीक है। उसके बाद स्वाइप टू बाई, जैसे हम स्वाइप टू बाई करेंगे हमारा जो शेयर है वो बाई होने के लिए रेडी हो जाएगा और यहाँ पे शेयर हमारा बाई हो जाएगा। तो चलिए हम स्वाइप टू बाई कर देते हैं। देखिए हम बाई कर दिए हैं, ऑर्डर हमारा जो है प्लेस्ड हो गया है। अब ये शेयर मिला कि नहीं मिला इसके लिए हमें ऑर्डर सेक्शन में जाके चेक करना होगा। तो यहाँ पे ऑर्डर पे चले गए। अभी ये देखिए हमारा जो ऑर्डर है यहाँ पे लगा हुआ है और ये भी ओपन दिखा रहा है, मतलब अभी यहाँ पे हमारा शेयर नहीं खरीदाया है क्योंकि बारह रुपये सत्तर पैसे पे हम लगाएं और मार्केट में अभी प्राइस इसका बारह रुपये अस्सी और पचहत्तर के आसपास चल रहा है। तो जैसे ही बारह सत्तर पे आ जाएगा ये हमारा शेयर बाई हो जाएगा। तो इस त-, यही तरीका है दोस्तों शेयर को ख़रीदने का, ठीक है। अगर हम इसका प्राइस अभी बारह पॉइंट सेवेंटी फाइव चल रहा है वही कर दें तो शायद ये अभी ऑन द स्पॉट खरीदा जाएगा। तो मैं आपको बस सिखाने के लिए बता रहा था कि कैसे शेयर को बाई करते हैं जीरोधा में, ठीक है। तो बाई करना आज आप सीख गए हैं दोस्तों। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको वहां पे रिप्लाई कर दूंगा। अगले वीडियो में मैं आपको और भी बताऊंगा सेल कैसे करते हैं और इसमें क्या-क्या फीचर हैं, कौन-कौन से ऑप्शन होते हैं, बहुत कुछ होता है इसमें। तो share market में दोस्तों पैसा बहुत समझदारी से आपको लगाना चाहिए। मैं तो बोलता हूँ जब, जब तक नॉलेज नहीं है इसमें इन्वेस्ट नहीं करें। अगर आपको नॉलेज है share market का तो ही पैसा आपको लगाना चाहिए। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.